हमेशा याद रखो, आप अपनी प्रॉब्लम से कई गुना बड़े हो। आपको खुद की नज़र से उठना है। जो इंसान खुद की नज़र से उठ गया वो दुनिया की नज़र से अपने आप उठ जाएगा। जिस वक्त आप उस चीज़ की तरफ देखते हो जो आपके पास में नहीं है, उस वक्त आपकी किस्मत बुरी होती है, और जिस वक्त उस चीज़ की तरफ देखते हो जो आपके पास में है, उस मोमेंट में आपकी किस्मत अच्छी होती है। पहले आपको खुद के कमिटमेंट पूरे करने हैं। जब आप अपने खुद के कमिटमेंट पूरे नहीं कर पा रहे हो तो दूसरों को दिए हुए कमिटमेंट क्या पूरे करोगे? या तो अपने दिमाग को कंट्रोल करो, नहीं तो ये तुम्हें कंट्रोल करेगा। अगर आपने अपनी आदतें बदली तो आपकी जिंदगी भी बदलेगी, नहीं तो आपकी जिंदगी में वही होगा जो हमेशा से होता आया है। कामयाबी अनुभव से आती है और अनुभव गलतियों से आती है, यानी खराब अनुभव। आपको पावरफुल बनना है, इसलिए नहीं कि आप किसी को दबा सको, आपको पावरफुल बनना है इसलिए कि कोई आपको दबा नहीं सके। जब आपको ऐसी चीज की खोज करनी है जो आज तक किसी ने नहीं की हो और यह डिजायर पनप जाए एक बार, तो आपको कुछ करना नहीं पड़ेगा, वो डिजायर आपके जरिए से काम करने लग जाएगा। डिजायर चुनना है तो बड़े से बड़ा चुनो ना, बड़े से बड़ा, इस दुनिया का सबसे बड़ा। बिजनेस में न दो तरह के लोग होते हैं, एक होते हैं जो बातें करते हैं बड़ी बड़ी कि जब हजार प्रोडक्ट बिक जाएगी तब ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, लाख रुपए कमाऊंगा, इतने प्रोडक्ट बेच दूंगा वगैरह। मेरे को जब कोई ऐसा मिलता है उसे बोलता हूँ, भाई तेरा पहला प्रोडक्ट कैसे बिकेगा, और उसके पास कोई जवाब न हो होता, जबकि जवाब ये होना चाहिए कि एक कैसे बिकेगा, अगर एक बिकेगा तो सौ भी बिकेगा, एक हजार भी बिकेगा। जिसको पता है कि जो काम मैं क्या कर रहा हूँ वो क्यों कर रहा हूँ, जिसको ये पता है कि क्या कर रहा हूँ, जिसको ये पता है कि कैसे करना, तो उसको कोई क्या हिलाएगा। कर्म क्या है कि मन में जो गलत चीजें आ रही है वह पर जा करके अपने आप को रोकना, यह सही कर्म है। और अगर मन में कुछ सही आ रहा है उस पर टिके रहना, हर हालत में टिके रहना, ये कर्म है। एक तरह है जो आप करना चाहते हो, जो आप बनना चाहते हो, जो आप पाना चाहते हो, और दूसरी तरह है जो ये दुनिया आपसे करवाना चाहती है। फेल होने के बाद भी मेरे अंदर यह हिम्मत है कि मैं आगे बढ़ता रहूँगा, मैं हार नहीं मान रहा। तो अगर इतनी बुरी स्थिति से जब मैं ऊपर उठगा तो मैं क्या उठगा। जब को भी व्यक्ति आपको ये कहे कि आप यह नहीं कर सकते, तो वो बस इतना सा कहना चाहता है कि क्योंकि मैं यह नहीं कर सकता। ये जिंदगी एक के बाद एक बॉल के रूप में अवसर देती है। अगर अवसर छूट जाए यानी बॉल छूट जाए तो हमारा ध्यान दूसरी बॉल पर होना चाहिए। मैं सब सेमिनार फ्री में करता हूँ, बस जिस दिन आप जिंदगी में आगे बढ़ जाओ तो भूखे का पेट।
भर देता, मेरे पैसे मुझे मिल जाएंगे। हर एक के अंदर कोई ना कोई शक्ति है जो इस पूरी दुनिया में किसी में नहीं है, बस तुम्हें उस शक्ति को जानना है। आपकी will power के आगे दुनिया की कोई भी ताकत टिक नहीं सकती। जब आपके अंदर आ जाए कि मुझे ये करना है, कितनी भी मुश्किलें आने दो, मुझे करना है, तब पता होगा कि अगर मैं ये कर सकता हूँ तो मैं ये भी कर सकता, मैं ये भी कर सकता, वो भी कर सकता हूँ, मैं सब कर सकता हूँ। कभी भी खाली मत बैठो, उस वक्त में वो भी सीख लो जिससे आपके करियर का संबंध नहीं है, तब भी वो टाइम पास करने के लाख गुना बेहतर होगा। हर रोज अपने आप से यह सवाल करो कि अभी मैं क्या सीख रहा हूँ, और इस तरह से हर वक्त सीखने की अपनी आदत बना लो। ज्ञान को बढ़ाकर कभी भी अपना अहंकार नहीं बढ़ाए। यदि ऐसा करते हो तो तुम्हारी सीखने की उम्र खत्म हो जाएगी। एक बात हमेशा अपने आप से कहनी है कि I am the greatest person ever born on this planet. अपने आप अपने फील्ड में सबसे महान समझे, दूसरे क्या सोचते हैं वो कोई मैटर नहीं करता। यह महत्व नहीं रखता है कि आप बाहर से लोगों को क्या बोल रहे हो, महत्व रखता है कि आप अपने आप को अंदर ही अंदर क्या समझते हो। यह महत्व नहीं रखता है कि आप बाहर से लोगों को क्या बोल रहे हो, महत्व रखता है कि आप अपने आप को अंदर ही अंदर क्या समझते हो। शीशे में आप अपने आप को देख रहे हो और अपने आप को जो समझ रहे हो वैसा ही आप बन रहे हैं, क्योंकि जैसा आप सोचते हो वैसे ही आप एक्शन लेते हो और वैसे ही आप बन जाते हो। उसी लेवल का कॉन्फिडेंस आपकी आंखों में नजर आएगा। एक है आपको एनर्जी लगानी पड़ रही है और एक है आपके अंदर से एनर्जी निकल करके बाहर आ रही है। दोनों में जमीन आसमान का फर्क है। इस दुनिया में ग्रेटेस्ट व्यक्ति वो है जो अपने काम में पूरा सौ प्रतिशत लगा देता है। कोशिश करो कि अपने काम को इतनी हद आगे तक लेकर के जाओ कि उस हद तक आज तक किसी ने न लाया और आगे भी किसी को लाने में बहुत जोर लगाना पड़े। आप खुद को अपनी नज़र से नहीं देख रहे, दुनिया की नज़र से देख रहे। वो जो बोल रहे हैं वो आप मान रहे हो। एक बार आप अपने आप को खुद की नज़र से देखो तभी आप जान पाओगे कि आप एक्चुअल में क्या हो। दुनिया आपको चाहेगी और कभी गिराएगी, दुनिया का काम ही यही है। बस आपको इन सब बातों का कोई भी फर्क नहीं होना चाहिए। अगर खुद आप अपनी नज़र में ग्रेटेस्ट बन गए तो आपके जो एक्शन होगे, आप जिस तरह से बोल रहे होगे, आपके साथ में जो लोग होगे उनको कुछ अलग ही नजर आएगा। वो आपके साथ में मैग्नेट की तरह चिपक जाएंगे। आप बिजनेस कर रहे हो, आप खुद ही एक्साइटेड नहीं हो अंदर से, तो दूसरे जो आपके साथ में जुड़े हैं आपके टीम मेंबर कैसे एक्साइटेड हो सकते हैं? या तो किसी बड़े छाते के नीचे खड़े हो जाओ और खुद ही वो छाता बन जाओ, यानी खुद पावरफुल बन जाओ। कोई भी किसी से कम नहीं है, जैसा वो सोच रहा होता है वैसा ही वो बन रहा होता है। आप कोई पैसा मैन्युफैक्चरिंग करने वाली मशीन नहीं हो जो पूरे दिन छः सात घंटे काम करके महीने के कुछ अमाउंट में पैसे बनाते हो। आप एक इंसान और इंसान सोचकर कुछ नया करने की काबिलियत रखता है। जब आप किसी इंसान के साथ में कोई भी कोर्स शुरू करते हैं और कुछ सालों बाद आपका दोस्त कहाँ का कहाँ पहुंच गया, आप वही के वही रह गए, तो ऐसी स्थिति में बजाय जलने के उस दोस्त के जानने की कोशिश करें कि ऐसा क्या वो जनता है जो आप सीखने से रह गए। यह बात अच्छी तरह से समझ लो कि आपका किसी भी इंसान के अंदर जिस भी आदत पर ध्यान जाता है आप वैसे ही बनते जाते हो। सच कहूँ तो मुझे कभी भी डर नहीं लगता, क्योंकि मैं यह मानता हूँ कि I am the great. आपको हमेशा खुश रहना है। अब सवाल यह उठता है कि खुश कैसे रहे। जब भी आप लाइफ को पॉजिटिव साइड से देखते हो आप खुश होते हो, और जब भी आप लाइफ को नेगेटिव साइड से देखते हो आप दुखी होते हो। सही ट्रैक क्या है? हर सिचुएशन की पॉजिटिव साइड को देखना ही सही ट्रैक है। इस दुनिया में असफल इंसान से भी सीखे और सफल इंसान से भी। असफल व्यक्ति से उसके असफल होने का और सफल व्यक्ति से उसके सफल होने का कारण। जब लोग आपको कहे कि आप यह नहीं कर सकते तो ना हमें चुप रहना है ना हमें लड़ना है, बस सवाल करना है कि मैं ये क्यों नहीं कर सकता। फिर देखो उसके कैसे पत्ते खुलते हैं। हिस्ट्री को उठा करके देख लो, आप पाओगे कि जितने भी कामयाब लोग हुए हैं उनके पास में दूसरों से ज़्यादा जवाब नहीं बल्कि दूसरों से ज़्यादा अच्छे सवाल हुए हैं। अपने आप से मुकाबला करते जाओ, वहाँ कोई भी रिस्क नहीं है। हारे तब भी आपकी जीत है और जीते तब भी। जिसको सवाल करने की आदत है वो चाहे किसी भी फील्ड में जाएगा वो कामयाब हो जाएगा। दो इंजीनियर है, एक है जो सिर्फ रट्टा मार रहा है, एक है जो इस फंडे को समझ रहा है। जिसको फंडा समझ आ गया वो किसी भी प्रॉब्लम को ठीक कर सकता है, लेकिन जिसने रट्टा मारा वो केवल एक ही प्रॉब्लम को ठीक कर सकता है। कर्म है बहना, ज्ञान है ये जनना की चाहे लेहर है या नहीं है, मैं लेहर नहीं हूँ, बुलबुला है या नहीं है, मैं बुलबुला नहीं हूँ, मैं पानी हूँ। आप चाहे जॉब करो चाहे बिजनेस करो, एक स्किल ऐसी है जो आपके अंदर होनी ही चाहिए, उसके बिना आप लाइफ में आगे नहीं बढ़ सकते, वो है कम्युनिकेशन स्किल जितना आप बुराई को देखोगे उतना दुखी होगे, और जितना आप दुखी होगे उतने ही दूसरों को दुखी करोगे। जितना आप प्रकृति से जुड़ते जाओगे उतना अच्छा एहसास करोगे। इस दुनिया में सबसे बड़ी पावर डिजायर है, क्योंकि यह डिजायर ही है जो हमारे मन को इधर उधर भटका रहा है। अगर इस दुनिया से आप डिजायर निकल दो लोगों के दिलों में से, क्या होगा? सब कुछ रुक जाएगा एक दिन के अंदर अंदर। जिस भी तरह के डिजायर आपके अंदर दबे हुए हैं, उसी तरह की सोच है। आपके जीने की वजह बहुत बड़ी होनी चाहिए। अगर वो बड़ी है तो वो अपने आप ही आपसे बड़े बड़े काम करवाते चली जाएगी। तप क्या है? तप वो है कि ऐसा काम करना जो इस समय इस दुनिया में मानवता के लिए, इस पूरी दुनिया के लिए करना जरूरी है। उसमें आपको चाहे कितना भी दर्द हो रहा है, अगर आप वो कर रहे हो तो तप है, नहीं तो अगर आप अपने सेल्फिश इंटरेस्ट के लिए कर रहे हो तो वो तप नहीं, ढोंग है। आप चाहे डॉक्टर बनने वाले हो, इंजीनियर बनने वाले हो, उस हद तक अपने काम में एफर्ट डाल दो जितना आज तक पूरी दुनिया में किसी ने नहीं लगाया हो। दुनिया को आप तब तक नहीं बदल सकते जब तक आप खुद को नहीं बदलोगे। एक बार अंदर यह पनप गया न कि मुझे भी कुछ ऐसा करना है यार, कुछ तो करना है, हौसला बनना है दुनिया के लिए, चाहे कुछ लोग ही मेरे को देख करके इंस्पायर हो, कुछ तो करना है। ऐसे ही थोड़ी आया और चला गया, क्या है, कुछ करना है। अगर आपको ये क्लियर हो गया कि मुझे इस प्रॉब्लम का सलूशन निकलना है तो सलूशन खुद चल करके आपके पास आता है। प्रॉब्लम में ही सलूशन होता है। अरे जो सोए हुए हो, डरे हुए हो, बैठे हुए हो, उठो, खड़े हो, आगे बढ़ो। प्रॉब्लम में ही सलूशन छुपा होता है। हर बीमारी का इलाज कहीं बाहर नहीं होता है, उसी बीमारी में होता है। जैसे ही उस बीमारी का कारण समझ आता है, वहीं पर उसका इलाज छुपा होता है। जिंदगी में कभी कुछ करना है तो सच बोल दो, ये दुनिया बदलेगी, क्योंकि यह भी होना आसान है। मेरे सारे सेशन का सार बाहर की दुनिया से नहीं, अंदर की दुनिया से कैसे लड़ना है। अगर आपके अंदर धैर्य है तो अपनी जिंदगी का हर फैसला सही तरीके से ले सकते हो। मैं यह नहीं कहता कि एजुकेशन इम्पोर्टेंट नहीं है, एजुकेशन बहुत इम्पोर्टेंट है, उसके बिना आप सर्वाइव भी नहीं कर सकते दुनिया के अंदर। मतलब कि जिंदगी को काटने के लिए एजुकेशन इम्पोर्टेंट है, लेकिन जिंदगी जीने से इसका दूना दूना तक कोई कनेक्शन नहीं है। एक बार आपका लर्निंग एटीट्यूड बन गया, फिर पैसा तो क्या है, कितना भी कमा लो, आप कोई नहीं रोक सकता। हमेशा कुछ न कुछ सीखने के रास्ते पर अगर आप चलोगे तो चलते चलते आपको पता भी नहीं लगेगा। और सच बता रहा हूँ, पता भी नहीं लगेगा कि कब आप लोग नॉर्मल इंसान से सुपर इंसान बन जाओगे। इस दुनिया में मैजिक नाम की कोई चीज़ नहीं है, सिर्फ खेल है। अगर मैं आपका सर किसी पानी से भरे ड्रम में मुंह पका कर उसके अंदर कर दूं तो आप अपने आप को बचाने के लिए पूरी एनर्जी लगा दोगे, क्योंकि प्रॉब्लम बड़ी है। तो जितनी बड़ी प्रॉब्लम उतनी बड़ी एनर्जी। आपकी ज़िंदगी के बारे में सबसे अच्छा आपके पेरेंट्स के अलावा कोई नहीं सोच सकता। हमें ये सोच बदलनी होगी कि अगर यह मेरा जो बच्चा है उसका इन टॉप कॉलेज में एडमिशन हुआ तो इसका मतलब अच्छा है, उसकी लाइफ बन गई, और अगर नहीं होता तो उसकी लाइफ बिगड़ गई। स्टूडेंट के सुसाइड का कारण है कि उन्हें ये समझा दिया गया है कि अगर टॉप कॉलेज नहीं मिली तो इसके अलावा success होने का और कोई रास्ता है ही नहीं। जिसमें रुचि है वो करो। जब आपको पता है कि इस रेस में आप जरूर हारेंगे तो उस रेस में भाग ही क्यों ले। आज की डेट में इंडिया में इतनी अपॉर्चुनिटीज़ है जिसकी कोई हद नहीं। बस ये सोच चाहिए कि जहां सारे लोग का ध्यान है वहां आपका नहीं होना चाहिए। आप वो कम कर रहे हो जिसमें आपकी वीकनेस है और आपके कंपेटिटर्स की स्ट्रेंथ है, तो आप हारेंगे ही हारेंगे। तो अच्छा होगा अपने स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग ही काम करो। ज़रा इंटरनेट पर लोगों के बारे में पढ़ो, ऐसे ऐसे लोग मिल जाएंगे जिनको स्कूल में घुसने तक का मना कर दिया था, पर आज वही लोग हिस्ट्री बदल गए। और आप ऐसे स्टूडेंट हो कि केवल अच्छी कॉलेज न मिलने से दुखी हो रहे हो।